सब्सक्राइब कीजिए फिजिक्स वेंडम चैनल को और बेल आइकन को दबाईए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हेलो एवरीबन वेलकम बाक तो माई स्टुडी चानल आज हम जर्नल साइंस समाने विज्ञान में जो मैंने बलड की सीरी स्टार्ट करे हुई है इसमें हम कुछ क्वेशन को पढ़ने वाले हैं इससे प्रीवेस वीडियो में मैंने बलड का पूरा कंसेप्ट पढ़ाया है तो पहले आप उन वीडियो को देखेगा उसके बाद में आपको ये क्वेशन स्याद अच्छे से समझ में आएंगे किस टाइप के बलड को युनिवर्सल रेसिपेंट कहा जाता है इट मेंस कि जो कोई भी ले सकता है रिसीव कर सकता है तो आंसर है अबी एबी को युनिवर्सल रेसिपेंट कहा जाता है क्योंकि इसमें एंटी बॉडी नहीं होती है नेक्स्ट ग्वेशन इस टाइप ऑफ बलड इस कॉल्ड युनिवर्सल डॉनर युनिवर्सल डॉनर मेंस कि जो बलड किसी को भी जो हमारे फोर टाइपस के बलड होते हैं A, B, A, B और O उसके अलावा जो इसमें प्लस माइनस होता है इसकी बात नहीं करी जाए जो मेंन फोर टाइपस है उन बलड में अगर किसी को भी देना है तो वो जो युनिवर्सल वो ओ बलड ग्रूप होता है क्योंकि इसमें कोई भी एंटिजन नहीं होता है इसले ओ को युनिवर्सल डॉनर कहा जाता है नेक्स्ट क्वेशन इस विच बलड सेल्स हेल्प टू फाइट इंफेक्शन और डिजीज कौनसी वाली जो बलड सेल्स हैं वो इंफेक्शन या ब इस वेन परसन इसलिपंग वान इस एफेक्ट ओन दशन नंबर ऑ बेसी जब हम सौरहे होते हैं या कोई भी परसन सो रहा है तो उस चांप पे जो उसकी और्बीची जया है तो अंशर होगा इट रिड्यूट इस यह फिर उनका जो नंबर है वह कम हो जाता है नंबर कम होती है इस विज़े से इतनी बॉट्री को एनर्जी की नहीं होती है जिसकी विज़े से जो आर्बी सी इनका जो नंबर है वो कम हो जाता है ठीक है एस कंपेर टू कि जब आप उठे हुए हैं या फिर कोई फिजिकल वरक आउट करें अगर हम आई आई ऑल्टीटूड पे जाते हैं तो उस टाइम पर जो आर्बी सी आपकी जो है वो इनक्रीस करने लग जाती है ये दोनों क्वेशन इंपोर्टेंट है क्योंकि एक में कम हो रही है और एक में बढ रही है तो यह confusion create कर सकता है इसलिए दोनों टॉपिक्स को बहुत अच्छे से पढ़ेगा कि कब कम होंगी और कब ज्यादा होंगी high altitude पे जाने पे जो RBC हैं वो increase क्यों होने लग जाते हैं क्योंकि जैसे जैसे हम लोग हाइट पे जाते हैं वहां पे oxygen की कमी हो जाती है तो जो oxygen की कमी को पूरा करने के लिए जो हमारे body hormone है वो EPO को की जो EPO है body hormone EPO वो जो RBC इनकी production को ज्यादा कर देता है ठीक है erythro pyotene होता है EPO अब जिस वेज़े से जो RBC है इसका जो amount है वो ज्यादा हो जाता है क्योंकि oxygen की कमी पूरी करने होती है उनको muscles तक पहुंचाना होता है next question is four type of blood group four types कौन-कौन से हैं blood group के answer होगा A, B, AB और O AB जो है वो universal recipient है O जो है वो universal donor है next question is in adult person where RBC is produced RBC या फिर blood अगर question आता है कहां पर बनाया जाता है कहां formation होती है adults में तो answer होगा bone marrow और अगर किसी bone baby में पूछा जाता है या फिर जो photos होता है मतलब कि जो भून होता है हिंदी में उसे भून कहता है तो उसमें कहां पर होता है liver में ठीक है next है what is the ratio of RBC and WBC RBC red blood cells और WBC इनका ratio क्या होता है 600 ratio 1 next question is name the largest WBC largest WBC कौन सी है monocytes इससे previous video में मैंने आपको बहुत अच्छा सा समझा है क्या होते है monocytes और WBC के five types होते हैं उनमें से monocytes है जो कि जितने भी वायरिस या बेक्टीरिया जो हमारी body में आते हैं जो cells होती हैं वो मरने के बाद में सारी monocytes उनको खा जाते हैं जिसके विज़े से इनका size सबसे ज्यादा बढ़ा होता है नेमदा smallest WBC smallest WBC कौन से होते हैं lymphocytes इनका काम होता है जो external bacteria वायरिस हैं उनको किल करना और HIV इतनी खदरनाक disease है जिसमें lymphocytes ही मर जाते हैं lymphocytes को T cells भी कहते हैं next question is next question is who discovered the blood group of human जो हमारी body में blood group है four types है A, B, A, O यह किसने discover किये थे answer होगा आपका lens thinner next question is what is the state of blood blood की state क्या होती है viscous next is what is the main function of plasma plasma का main function क्या होता है answer है transportation means कि परिवहन करना जो digested food होता है उसका और hormones का और जो excretory products होता है जो waste material होता है इन सब को इन सबका परिवहन करना plasma का काम होता है next question is which disease is caused by the deficiency of hemoglobin hemoglobin की कमी से या खून की कमी से कौन सी बिमारी होती है तो answer होगा anemia next question is which disease is called by the excess of hemoglobin अगर कून या hemoglobin ज्यादा हो गया उसकी कमी से अगर बिमारी होती है तो anemia और अगर वो ज्यादा हो जाता है तो उसकी विज़े से जो बिमारी होती है उसे कहता है polycythemia ठेक है next question is in newborn baby RBC is produced at liver तो कहाँ पे बनती है liver में और adults में कहाँ पे बनती है bone मेरू में अस्ती मज़ा में next question is which type of blood cell shape is similar to amoeba amoeba की जैसी कौन सी blood cells की shape होती है answer होगा WBC क्योंकि WBC और amoeba दोनों की ही जो shape है वो fix नहीं होती irregular shape होती है next question is what is the duration of clotting of blood हमारी body से जब थोड़ा बहुत blood निकलता है वो अपने आप जमने लग जाता है clot होने लग जाता है तो उसकी duration कितने होती है 4-10 minutes 4-10 minutes में वो जो blood है वो clotting करना start कर देता है next question is how many types of blood corpules कितने type के blood corpules या रक्त रुद्रानू होते हैं तो answer होगा आपका 3 first is WBC RBC red blood cells लाल रक्त कनी का है second is WBC श्वेत रक्त कनी का है और next last is platelet so यह 3 types होते हैं next question is which disease is also known as Christmas disease कौनसे disease को Christmas disease कहा जाता है तो answer होगा आपका hemophilia इसमें क्या होता है जो blood है जो रुदिर है खून है वो जमता नहीं है properly इस disease की वज़े से जो hemophilia है यह दो type की होती है A और B तो hemophilia B में ऐसा होता है त्योंकि उसमें 9th factor नहीं होता जिसके वज़े से blood clot करना नहीं start होता तो उसे हम Christmas disease भी कहते हैं next question आता है आपका insufficient blood supply in human body is called अगर आपकी body में जो blood supply है वो insufficient है कम है तो उसे कहते हैं तो उसे कहते हैं ischemia ठीक है और यह जो हमारी heart muscles होती है उन पर सबसे जादा effect डालती है और heart attack के chances बढ़ जाते हैं so यह कुछ blood के important questions थे जो हमारे previous year के SSC और other competitive exams में आई हुए हैं अभी तक मैंने blood की 4 जो videos आपको दी हैं उनके आपको link description में मिल जाएंगे और please इन सारी videos को देखे इन में से 2-3 questions आपके exams में competitive exam में definitely पूछे जाते हैं और good luck for your exams I hope आपको यह वीडियो पसंद आयो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो please like कीजे और stay tuned with our channel for more such videos thank you so much